नमस्कार, आज हम 5 नवंबर 2020 के करंट अफेयर डिस्कस करेंगे। अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, press the bell icon. PDF आप टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, अंतर संसदीय संघ के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? और इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, डॉक्टर पाचियोको, जिनको अपॉइंट किया गया है नए प्रेसिडेंट के रूप में इंटर पार्लियामेंट्री यूनियन के। अभी हाल ही में डॉक्टर पकाकी को, इनका नाम ठीक है, जो कि पुर्तगाल के हैं, इन्हें इंटर पार्लियामेंट्री यूनियन के नए प्रेसिडेंट के रूप में 2020 से 2023 तक नए प्रेसिडेंट चुना गया है। इंटर पार्लियामेंट्री यूनियन जो कि फ्रेंच फ्रांस में है और यह एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है नेशनल पार्लियामेंट्स की। अगला क्वेश्चन है, न्यूजीलैंड में मंत्री बनने वाला पहला भारतीय मूल का व्यक्ति कौन है? और इसका सही आंसर है option A, Priyanka Radhakrishna has become the first Indian origin person to become a minister in New Zealand. Priyanka Radhakrishna जो कि केरला से बिलोंग करती हैं और यह फर्स्ट इंडियन ओरिजिन पर्सन है जो कि न्यूजीलैंड में मिनिस्टर बनी है और यह पार्ट है न्यूजीलैंड की प्राइम मिनिस्टर जैसिंडा आर्डर्न की नई कैबिनेट का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Indo Israel centre of excellence for vegetables protected cultivation किस राज्य में स्थापित किया जा रहा है? मतलब इंडिया और इसराइल दोनों कंट्रीज मिलकर जो है वह वेजिटेबल प्रोटेक्टेड कल्टीवेशन के लिए एक सेंटर ऑफ एक्सीलेंस बना रही हैं इंडिया में, तो वह किस स्टेट में बनाया जा रहा है? और इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, वो जो सेंटर ऑफ एक्सीलेंस वेजिटेबल्स के लिए बनाया जा रहा है, वेजिटेबल्स को प्रोटेक्ट करने के लिए, वह असम में बनाया जा रहा है इंडिया और इसराइल की मदद से। मैप में आप लोकेशन देख सकते हैं इसराइल की, इसराइल जहाँ की कैपिटल है जेरूसलेम और यहाँ की करेंसी है इजरायली शेकल। यहाँ के प्रेसिडेंट हैं रेब्यून रिबलिन और प्राइम मिनिस्टर हैं बेंजामिन नेतन्याहू। अगर हम नेबरिंग कंट्रीज़ की बात करें तो नॉर्थ में लेबनान है, देन नॉर्थ ईस्ट में सीरिया है, अगर हम ईस्ट में देखें तो जॉर्डन है, और अगर हम यहाँ पर इजिप्ट की बात करें तो यहाँ पर सिनाई पेनिनसुला है जो कि अफ्रीका कॉन्टिनेंट को एशिया कॉन्टिनेंट से अलग करता है। यहाँ पर वाटर बॉडीज़ में बात करें तो मेडिटेरियन सी है जिससे बॉर्डर शेयर करता है इसराइल अपना, और यहाँ पर डेड सी है। चीफ मिनिस्टर जो है असम के वो हैं सर्वानंद सोनोवाल, जिन्होंने आधारशिला रखी है Indo Israel centre of excellence की, जो कि वेजिटेबल प्रोटेक्टेड कल्टीवेशन के लिए बनाया जा रहा है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस भारतीय नौसेना जहाज ने मिशन सागर टू के तहत पोर्ट सूडान को 100 टन खाद्य सहायता पहुंचाई है? कौन से इंडियन नेवी की शिप है जिसने 100 टन ऑफ फूड की सहायता सूडान के पोर्ट पर पहुंचाई है? और इसका सही आंसर है ये जो 100 टन फूड जो है वह ले जाया जा रहा है आईएनएस आर्यव्रत से। इंडियन नेवल शिप आर्यव्रत जो कि पोर्ट सूडान पर, मतलब जो सूडान का जो पोर्ट है वहाँ पर पहुँचा था कल, ठीक है। और यह मिशन सागर सेकंड के तहत गया है वहाँ पर। ये वहाँ पर जो है वह सौ टन फूड की सहायता प्रोवाइड कर रहा है। मिशन सागर सेकंड से पहले मिशन सागर जो कि मई और जून 2000 में स्टार्ट किया गया था, जिसमें फूड और मेडिसिन्स जो हैं वह प्रोवाइड की गई थी इंडिया के द्वारा मालदीव को, मॉरिशस को, सेशल्स को, मेडागास्कर को और कॉमरेस को। अगर हम मिशन सागर सेकंड की बात करें तो I N S Aryavarta जो है वह डिलीवर कर रहा है फूड सूडान को करेगा, साउथ सूडान को, दजिबोती और इरिटेरिया, इन कंट्रीज़ को जो है वह फूड की सहायता प्रोवाइड की जाएगी। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में अग्रणी नदी खबरों में है, यह किस नदी की सहायक नदी है? और इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, यह कृष्णा नदी की ट्रिब्यूटरी है अग्रणी रिवर। और अभी न्यूज़ में यह इसलिए है क्योंकि पहले जो नदी थी, जो ट्रिब्यूटरी थी कृष्णा की अग्रणी, यह मड, सॉइल और बुशेस की वजह से जो डिसअपियर हो गई थी। लेकिन संगली गांव के एक विलेजर्स हैं संपात्रो पवार, इन्होंने कंट्रीब्यूशन, कम्युनिटी कंट्रीब्यूशन की मदद से इस रिवर को दोबारा से पुनर्जीवित किया है। अब यह दोबारा से रिवर फ्लो कर रही है और इसीलिए union minister of water resource ने डिक्लेयर किया है एक अवार्ड, ठीक है, जो कि सांगली विलेजर्स जो है संपात्रो पवार उनको दिया जा रहा है। उनका जो कंट्रीब्यूशन था अग्नि रिवर को रिविटलाइजेशन, पुनः जागरण, पुनः जीवित करने के लिए। अग्नि जो कि एक ट्रिब्यूटरी, अग्रानी, ठीक है, या फिर अग्राड़ी, ये एक ट्रिब्यूटरी है कृष्णा रिवर की जो कि ओरिजिनेट होती है तामखादी विलेज जो है, ठीक है, सांगली डिस्ट्रिक्ट के खानापुर तहसील का एक गांव है तामखाड़ी, वहाँ से यह रिवर ओरिजिनेट होती है। अब हम कृष्णा की रिवर की बात करते हैं जिसकी ट्रिब्यूटरी है अग्राणी। यह जो कृष्णा रिवर है वह ईस्ट फ्लोइंग रिवर है। यह ओरिजिनेट होती है महाबलेश्वर महाराष्ट्र में और फिर यह जो मर्ज होती है, ठीक है, बे ऑफ बंगाल में, मतलब यह Merge with the Bay of Bengal flowing through. और ये फ्लो कहाँ कहाँ फ्लो होती है? कृष्णा रिवर जो है वह महाराष्ट्र, कर्नाटका, तेलंगाना और आंध्र प्रदेश में यह फ्लो होती है, ठीक है। और ये मतलब गिरती बे ऑफ बंगाल में है और यह महाराष्ट्र के महाबलेश्वर से इसका उद्गम है। अगर हम बात करें इसका जो बेसिन था वो मैंने आपको बता दिया, यह महाराष्ट्र में फ्लो करती है, देन कर्नाटका, देन तेलंगाना, फिर आंध्र प्रदेश। अगर हम कृष्णा रिवर की ट्रिब्यूटरी की बात करें तो तुंगभद्रा, मालप्रभा, कोयना, भीमा, घाटप्रभा, याडला, वर्णा, डिंडी, मूसी और दूधगंगा। ये एग्जाम में पूछ लिया जाता है। अगर आपसे पूछ लिया जाए Varna is the tributary of Krishna, या फिर डिंडी, मूसी, दूधगंगा, घाटप्रभा, भीमा, कोयना, तो क्वेश्चन भी आ चुका है एक बार SSC सीजीएल में कि कोयना किसकी ट्रिब्यूटरी है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य और केंद्र शासित प्रदेश ने सेल्फी विद डॉटर अभियान शुरू किया है? और इसका सही आंसर है option C, Jammu and Kashmir state ने, जो यूनियन टेरिटरी जो है, ठीक है, उन्होंने लॉन्च किया है एक सेल्फी विद डॉटर कैंपेन। इसमें डॉटर्स को प्रोटेक्ट करना है, ठीक है। इसका मेन मकसद यही है कि चाइल्ड सेक्स रेशियो में जो विमेंस का, जो गर्ल्स का जो सेक्स रेशियो है उसको बढ़ाना है। कुछ रिवीजन कर लेते हैं जम्मू कश्मीर के बारे में। अभी जम्मू कश्मीर ने अभी हाल ही में बैक टू ब्लेज प्रोग्राम का थर्ड फेज स्टार्ट किया है। जम्मू कश्मीर में लॉन्च किया गया एक ऑनलाइन पोर्टल जिसका नाम है स्पैरो। इंडिया का जो पहला कैनबिस मेडिसिन प्रोजेक्ट है वह सेटअप किया गया है जम्मू कश्मीर में। जम्मू कश्मीर ने लॉन्च किया है backyard horticulture programme. Union territory जो है जम्मू कश्मीर, वहाँ पर सिया का फिफ्टीथ एडिशन 2021 में होगा। सिया मतलब annual, annual skull international Asia area congress, ये जो कॉन्फ्रेंस है इस सिया बोलते हैं इसे, ये 2021 में जम्मू कश्मीर में होगी। My town my pride pride programme भी जम्मू कश्मीर ने लॉन्च किया है। नेशनल पार्क जो है जम्मू कश्मीर में वह दचीगांव नेशनल पार्क है, Hemis national park, Kishtwar city forest, Salim Ali national park. एक बार हम इस यूनियन टेरिटरी की लोकेशन भी देख लेते हैं। यहाँ पे आप देख रहे होंगे ये जम्मू कश्मीर है जिसकी कैपिटल जो है वो श्रीनगर और जम्मू दोनों ही होती है। अगर हम समर की बात करें तो श्रीनगर इसकी कैपिटल होती है और विंटर में जम्मू होती है। और यहाँ पे यूनियन टेरिटरी लद्दाख है जिसकी कैपि-, जिसकी कैपिटल लेह बोली जाती है और ये अपना बॉर्डर शेयर करता है जम्मू कश्मीर लद्दाख के साथ, हिमाचल प्रदेश के साथ और पंजाब के साथ। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में Luhri stage first hydro electric project समाचारों में है, यह किस राज्य में स्थित है? तो यह Luhri stage first hydro electric project जो है वह हिमाचल प्रदेश में स्थित है।
याद रखना Lohri stage first hydro electric project अभी हाल ही में cabinet committee on economic affairs जिसे चेयर किया जाता है प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के द्वारा, उन्होंने अप्रूवमेंट दे दी है इन्वेस्टमेंट 1810 करोड़ का, जो कि 210 मेगावाट का एक Lohri stage first hydro electric project बनाया जाएगा, जो कि लोकेटेड है रिवर सतलुज पर और यह सिचुएटेड होगा शिमला और कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में हिमाचल प्रदेश के। और यह जो प्रोजेक्ट जो है वह इम्प्लीमेंट किया जाएगा सतलुज जल विद्युत निगम लिमिटेड के द्वारा build own operate maintain basis पर। इसमें क्या होता है, build own operate maintain basis पर क्या होगा, यह एक्टिव सपोर्ट किया जाएगा इसको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और स्टेट गवर्नमेंट दोनों के द्वारा। हिमाचल प्रदेश के बारे में कुछ रिवीजन। हिमाचल प्रदेश गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है एक police station visitor service system और e night beat checking system. Next है फागली फेस्टिवल जो है वह किन्नौर डिस्ट्रिक्ट का एक गांव है यांगपा विलेज, वहाँ पर सेलिब्रेट किया जाता है। हिमाचल प्रदेश गवर्नमेंट ने स्टार्ट किया ई संजीवनी ओपीडी। नेक्स्ट है हिमाचल प्रदेश का एक पुलिस स्टेशन है जो कि one of the best police स्टेशनों में से एक आता है, जिसका नाम है नदाओं नदौन पुलिस स्टेशन। शिंकुन ला टनल जो कि हिमाचल प्रदेश और लद्दाख के बीच में है और यह भी बनाई जा रही है। नेक्स्ट है active case finding campaign Himachal Pradesh में ही चलाया गया। निघा प्रोग्राम भी हिमाचल प्रदेश में ही चलाया गया है। हिमाचल प्रदेश गवर्नमेंट ने लॉन्च किया एक पंचवटी योजना जो कि रूरल एरिया में जो सीनियर सिटीजन्स होते हैं उनके लिए यह योजना चलाई गई है। नेक्स्ट है धोला सिद्ध हाइड्रो प्रोजेक्ट जो है वह हिमाचल प्रदेश में लोकेटेड है और C S I R I H B T ने इंट्रोड्यूस किया है हींग की जो नई कल्टीवेशन जो है, नई नहीं मतलब एक्चुअली हींग इंडिया में नहीं कल्टीवेशन होता, तो हींग की जो कल्टीवेशन है जिसे बोला जाता है असाफोइटिडा, वह हिमाचल प्रदेश में इंट्रोड्यूस की गई है। मंडी डिस्ट्रिक्ट जो हिमाचल प्रदेश का उसने टॉप किया है अगर हम बात करें प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना में, और यह डिस्ट्रिक्ट में बात की जा रही है। हिमाचल प्रदेश की गवर्नर है बंदारू दत्तात्रेय, चीफ मिनिस्टर है जयराम ठाकुर। यहाँ पे जो नेशनल पार्क है वह great Himalayan national park, Pin valley national park, Indra Kila, Kheerganga और सिम बालबरा। लोकेशन आप देख सकते हैं। अभी भी हमने हिमाचल प्रदेश थोड़ा डिस्कस किया था जब हम बात कर रहे थे जम्मू कश्मीर यूनियन टेरिटरी के साथ बॉर्डर शेयर करते हैं हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश की कैपिटल शिमला है, जबकि हिमाचल प्रदेश अपना बॉर्डर शेयर करता है लद्दाख के साथ भी, हिमाचल प्रदेश जम्मू कश्मीर के साथ भी, पंजाब के साथ भी, हरियाणा के साथ, यूपी के साथ, उत्तराखंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है भारत और किस देश ने खगोल विज्ञान में वैज्ञानिक और तकनीकी सहयोग विकसित करने के लिए समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? इंडिया और स्पेन। इसका सही आंसर है स्पेन। इंडिया और स्पेन ने साइन किया है एक एमओयू, ठीक है। दोनों कंट्री जो है वह मिलकर डेवलप करेंगी साइंटिफिक और टेक्निकल कोलैबोरेशन एस्ट्रोनॉमी में। एस्ट्रोनॉमी मतलब खगोल विज्ञान में, खगोल विज्ञान में साइंटिफिक और टेक्निकल कोलैबोरेशन के लिए इंडिया और स्पेन दोनों मिलकर काम करेंगी।
अगर हम स्पेन देखें मैप में तो आप ये स्पेन देख सकते हैं जिसकी कैपिटल जो है वह मैड्रिड है। ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं मेडिटेरियन सी भी है और नॉर्थ में जो है वह अटलांटिक ओशियन है। ठीक है, यहाँ पे बे ऑफ बिस्के भी है, ये Bay of Biscay Atlantic Ocean. South में आपको मेडिटेरियन सी दिख जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे नेपाल के जनरल का मानद रैंक प्राप्त हुआ है? Which of the following get the honorary rank of general of Nepal? और इसका सही आंसर है मनोज मुकुंद। मनोज मुकुंद जो है उन्हें अभी ऑनरेरी रैंक हासिल हुआ है नेपाल में जनरल का। Indian army chief general Manoj Mukund Naravane <coughs> sorry is said to get the honorary rank of general of the Nepali army in an investiture ceremony during his visit to Kathmandu in the month of November. ठीक है, जब वो नवंबर में वहाँ पर विजिट करने गए थे तो इन्हें जनरल की उपाधि से नवाजा गया। और कल हमने आपसे क्वेश्चन पूछा था which become the first state to add transgender as a gender option in exam application, और इसका सही आंसर है असम। असम ने अपने जो एप्लीकेशन फॉर्म्स होते हैं वहाँ पर एक और ऐड किया है ऑप्शन, ठीक है, जो कि होगा ट्रांसजेंडर का, मेल फीमेल देन ट्रांसजेंडर। पहला क्वेश्चन जो है वो गलत है क्योंकि जो बंधु एक इनिशिएटिव है जो कि एजुकेशन मिनिस्ट्री के द्वारा लिया गया है आईआईटी बॉम्बे के स्टूडेंट्स के लिए। सेकंड भी गलत है क्योंकि आयुष मिनिस्ट्री और इंडिया इन्वेस्ट इंडिया ने स्ट्रैटेजिक पॉलिसी और फैसिलिटेशन ब्यूरो को प्लान किया है कि वह सेटअप करेंगे ताकि जो आयुष मिनिस्ट्री है उसको ग्रोथ करवाई जा सके और उसकी जो प्लान्स और जो स्ट्रैटेजीज हैं, ठीक है, उन पर काम किया ना। नेक्स्ट है वो बिल्कुल ठीक है, पॉल जचारिया जो है वह एजुथाचन पुरस्कारम 2020 से उन्हें नवाजा गया है। नेक्स्ट गलत है क्योंकि केरला ने टॉप किया है पब्लिक अफेयर इंडेक्स 2020 में और यह इंडेक्स निकाली जाती है पब्लिक अफेयर सेंटर के द्वारा। अगर हम लार्ज सिटी में बात करें तो केरला ने टॉप किया है और अगर हम स्मॉल सिटीज़ में बात करें तो गोवा ने टॉप किया, यूनियन टेरिटरी की बात करें तो चंडीगढ़ ने टॉप किया है। आप सभी के लिए क्वेश्चन है, किस राज्य में भारत की पहली सौर ऊर्जा संचालित लघु ट्रेन शुरू की गई है? आप इसका आंसर जो है वह कमेंट बॉक्स में दीजिए। और 4 नवंबर के क्वेश्चंस, क्या सूरत में इंडिया का फर्स्ट ई रिसोर्स सेंटर और न्याय कौशल इनॉग्रेट किया गया है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईओसीएल ने कोलैबोरेशन किया है आईआईटी दिल्ली के साथ कि वह डेवलप करेगी एक biomass gasification based hydrogen generation technology. मतलब आईओसीएल और आईआईटी दिल्ली दोनों ने मिलकर जो है वह हाइड्रोजन जनरेशन टेक्नोलॉजी पर काम कर रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड जो है ना लॉन्च किया है fortified rice distribution scheme. Jharkhand जो स्टेट है क्या उन्होंने लॉन्च किया है fortified rice distribution scheme? Next question है, राहुल सिंह क्या इन्हें एमनेट लाहे 2020 अवार्ड से नवाजा गया है? आप इनके आंसर कमेंट बॉक्स में दीजिए ट्रू और फॉल्स की फॉर्म में। इसी के साथ 5 नवंबर का current affairs यहीं समाप्त होता है। Thank you so much.